हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल t10study पर। दोस्तों, मैट्रिक का एग्जामिनेशन होने वाला है और इसके लिए bihar board ने अपना मॉडल सेट जारी कर दिया है। ठीक है, इस वीडियो में मैं आप लोगों से science के मॉडल सेट के जितने भी क्वेश्चंस हैं ऑब्जेक्टिव टाइप उसके आंसर सेट के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है, एग्जाम पैटर्न कैसा रहेगा, किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इससे संबंधित मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, आप उसको देख सकते हैं। ठीक है, उसमें मैंने अच्छे से डिस्कस कराया है कि आपको किस सब्जेक्ट में कितने प्रश्न रहेंगे, कितने ऑब्जेक्टिव रहेंगे, कितने सब्जेक्टिव रहेंगे और आपको उसमें से कितने प्रश्नों का जवाब देना है। ठीक है, इस वीडियो में मैं science के प्रश्नों के बारे में डिस्कस करूंगा। ठीक है, और सिर्फ ऑब्जेक्टिव। ठीक है, सब्जेक्टिव के बारे में मैं अगले वीडियो में बता दूंगा आप लोगों को। ठीक है, इस वीडियो में मैं सब्जेक्टिव बात करूंगा जो कि 80 प्रश्न आपसे science में सब ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे। ठीक है, तो वीडियो इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों के लिए, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा और इस वीडियो को अपने जितने भी फ्रेंड सर्किल हैं उन सभी जगह शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, ताकि जितने भी स्टूडेंट्स हैं इस बार बोर्ड का एग्जामिनेशन देने वाले सबके पास ये वीडियो पहुँच जाए और अपना सॉल्यूशन देख पाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। फ्रेंड्स, आपको पता है कि आपसे ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे 80 और आपको उसमें जवाब कितना देना है, 40 का ही देना है। ठीक है, लेकिन मैं इसमें 80 प्रश्न का टोटल डिस्कस करूंगा। पहला प्रश्न कहा गया है कि किसी दर्पण, किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। ठीक है, यदि आपने मिरर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा एक उत्तल दर्पण होता है, ठीक है, जिसका बाहर से रंगा हुआ पार्ट होता है, ठीक है, और अंदर का पार्ट जो होता है वो परावर्तक होता है। एक अवतल दर्पण, एक ये तो हो गया अवतल, और एक होता है उत्तल दर्पण जिसका अंदर से पार्ट क्या होता है, कोटेड होता है और बाहर का परावर्तक सतह उभरा हुआ होता है, यानी कि जिसका परावर्तक सतह उठा हुआ उभरा हुआ उत्तल दर्पण और जिसका धंसा हुआ हो अवतल दर्पण। क्या गया है, फोकस दूरी ऋणात्मक किस, किसका होता है, तो आपने चिन्ह परिपाटी पढ़ा होगा। ठीक है, तो चिन्ह परिपाटी के एक अकॉर्डिंग अगर हम इसको समझा सजाएं, ठीक है, तो ओरिजिन से दाएं जाने पर पॉजिटिव होता है, ओरिजिन से बाएं जाने पर नेगेटिव होता है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि इसमें जो है फोकस दूरी इधर होगा अवतल दर्पण में, तो अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या हो जाती है, ऋणात्मक हो जाती है। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, और उत्तल दर्पण की फोकस दूरी इधर होती है, यानी ओरिजिन से दायां जाएगा तो दायां जाएगा तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। याद रखिएगा, ओरिजिन से दायां जाने पर भी पॉजिटिव और ऊपर जाने पर भी पॉजिटिव, अगर बायां और नीचे जाता है तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अवतल दर्पण। अगला प्रश्न है, दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध होता है। ठीक है, तो देखिए दर्पण आपने पढ़ा है तो दर्पण की फोकस दूरी जो होती है वो वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। ठीक है, क्या होता है, दर्पण की फोकस दूरी जो होती है वो वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, यानी कि F is equal to R by two. तो आप इसमें से देख लीजिए F is equal to R by two है कहीं, जी हाँ है, ऑप्शन नंबर बी में F is equal to R by two. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हो सकता है कि कभी कभी आपसे ऐसा भी दे दे R is equal to two F. ठीक है, तो ये भी रिलेशन याद रखिएगा।
चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं, सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? ठीक है, तो देखिए सामान्य दृष्टि के, के लिए स्पष्ट दृष्टि की जो न्यूनतम दूरी होती है वो होती है 25 सेंटीमीटर। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर मान लीजिए कि दीर्घतम दूरी पूछ ले, अधिकतम दूरी, तो याद रखिएगा दीर्घतम दूरी जो होती है वह होता है अनंत, इनफाइनाइट, हम कहीं तक भी देख सकते हैं। ठीक है, तो दीर्घतम दूरी पूछेगा तो अनंत टेक आउट करेंगे और न्यूनतम पूछ लेगा तो क्या आप टेक आउट करेंगे, 25 सेंटीमीटर टेक आउट करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है? तो देखिए सबसे कम झुकने की जब भी बात आएगी तो याद रखिएगा जिस प्रकाश का तरंग दैर्घ्य कम होगा वो सबसे ज़्यादा झुकेगा और जिस प्रकाश का तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा होगा वो सबसे कम झुकेगा। ठीक है, देखिए जैसे मान लीजिए कि आपका एक प्रिज्म है, ठीक है, यहाँ से सनलाइट आएगा, वाइट लाइट रे, और प्रिज्म से क्या होगा, रिफ्रैक्ट होगा। रिफ्रैक्ट होने के बाद क्या होता है, सात रंगों में डिवाइड हो जाता है। ठीक है, तो जिस कलर का झुकाव सबसे ज़्यादा हो रहा है उसका तरंग दैर्घ्य सबसे कम होगा। तो झुकाव किसका सबसे ज़्यादा होता है, बैंगनी का, और सबसे कम किसका होता है, लाल का। ठीक है, तो लाल का तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा होता है जिसके कारण इसका झुकाव या प्रकीर्णन सबसे कम होता है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन से रंग किसी प्रिज्म से गुजरने के बाद सबसे कम झुकता है, तो कम झुकेगा आपका कौन सा, लाल, क्योंकि तरंग दैर्घ्य इसका ज़्यादा हो जाता है। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपसे हो सकता है एग्जाम में पूछ ले कि कौन कम झुकता है, तो झुकेगा कौन कम, लाल कम झुकेगा क्योंकि तरंग दैर्घ्य इसका ज़्यादा होता है। याद रखिएगा ला, लाल जो कलर होता है इसका सिर्फ तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होता है, बाद में के सारा चीज़ कम होता है। ठीक है, चाहे झुकाव पूछ ले या अपवर्तनांक पूछे, ये सारा कम होगा। और बैंगनी का तरंग दैर्घ्य कम होता है, बाद में सारा चीज़ अधिक होता है। नेक्स्ट है, मानव आँख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि कैसी होती है? तो देखिए मानव आँख में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, रेटिना पर। सबसे पहला क्वेश्चन तो आपके लिए यही हो जाएगा कि मानव आँख में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, रेटिना पर बनता है। कैसा बनता है, तो वास्तविक और उल्टा बनता है। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है क्यों? ठीक है, तो देखिए आकाश का जो रंग नीला होता है वह प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। किसके कारण? प्रकाश के प्रकीर्णन के क्या होता है, आकाश का रंग नीला होता है। और आपसे पूछा जाएगा खतरे का निशान लाल रंग का क्यों किया जाता है, क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, इसीलिए खतरे का निशान भी लाल रंग का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है? ठीक है, तो देखिए वस्तु का प्रतिबिंब बनाने के लिए हमेशा और हमेशा अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि अवतल दर्पण में ही किसी वस्तु का प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा बड़ा बनता है। उत्तल दर्पण में ऐसा नहीं होता। उत्तल दर्पण में क्या होता है, वस्तु का प्रतिबिंब हमेशा छोटा बनता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आपसे ये भी पूछा जाएगा कि हजामती के लिए कौन सा दर्पण, अवतल दर्पण। सर्च लाइट में कौन सा दर्पण, अवतल दर्पण। ठीक है, याद रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को ठीक ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है? ठीक है, तो मैंने एक ट्रिक बताया था, यदि आपने मेरे प्रीवियस वीडियो को फॉलो किया होगा तो उसमें मैंने बताया था।
एक होता है निकट दृष्टि दोष और एक होता है दूर दृष्टि दोष। देखिए दू में आपका उ वर्ण आ रहा है, उ उच्चारण आ रहा है ना, तो दूर दृष्टि दोष में उ आ रहा है तो उ से हो जाएगा उत्तल लेंस। तो जब दूर दृष्टि दोष होगा तो कौन से लेंस से उपचारित किया जाएगा? उत्तल लेंस से, ठीक है। और लेंस तो दो ही होता है, उत्तल या अवतल, तो दूर के लिए उत्तल लेंस, लेकिन यहाँ कहा गया निकट दृष्टि दोष, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अवतल लेंस, ठीक है। यानी निकट दृष्टि दोष का उपचार कैसे किया जाएगा? अवतल लेंस से किया जाएगा। नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति को दर्शाता है? देखिए किसी भी परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति को दर्शाने के लिए गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, दाएं हाथ के अंगूठे के नियम को किसने प्रतिपादित किया था? तो याद रखिएगा हाथ से रिलेटेड जो रूल दिया था वो फ्लेमिंग ने दिया था, राइट हैंड रूल, ठीक है, और लेफ्ट हैंड रूल। तो यहाँ कहा गया दाएं हाथ के अंगूठे का नियम, तो क्या हो जाएगा आंसर? फ्लेमिंग हो जाएगा। नेक्स्ट है, विभवांतर का ऐसा मात्रक क्या होता है? तो विभवांतर का ऐसा मात्रक वोल्ट हो जाता है, ठीक है। ओम किसका है? रेसिस्टेंस का है। एम्पियर किसका है? करंट इलेक्ट्रिसिटी का, यानी कि धारा का है। और कूलम किसका है? चार्ज का है, यानी कि आवेश का है। निम्नलिखित में से किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? देखिए प्रतिरोध का मान बढ़ेगा जब उसे हम श्रेणी क्रम में संयोजित करेंगे, ठीक है। और प्रतिरोध का मान कब घटेगा? जब उसे समांतर क्रम में संयोजित करेंगे। इसमें कहा गया प्रतिरोध का मान बढ़ता है तो बढ़ेगा कब? जब इसे हम श्रेणी क्रम में संयोजित करेंगे। ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कि चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति होती है। तो चुंबकीय बल रेखा होती है क्या, सबसे पहले ये जान लेते हैं। जबकि मान लीजिए कि ये हमारा एक छड़ चुंबक है, ये हमारा एन पोल हो गया और ये एस पोल हो गया, यानी नॉर्थ और साउथ। तो चुंबकीय चुंबक जो है इसका अपना एक क्षेत्र होता है जिसको दर्शाने के लिए चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का प्रयोग किया जाता है। और ये जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं ये क्या होता है? काल्पनिक होता है और ये कभी एक दूसरे को नहीं काटती है। तो ये कैसी रेखाएँ होती हैं? काल्पनिक रेखाएँ होती है। ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तो यदि आपने मेरा प्रीवियस वीडियो फॉलो किया होगा तो मैंने इसको डिराइव करने का तरीका बताया दो वीडियो में, ठीक है। फर्स्ट पार्ट वाले में और लास्ट पार्ट जो भी मैंने बनाया है उसमें भी मैंने बताया, शायद छठवां वाला पार्ट होगा उसमें भी मैंने बताया है। तो एक किलोवाट घंटा का वैल्यू कितना होता है? Three point six into ten to the power six joule, या ऐसे भी रह सकता है छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच जूल। दोनों रिलेशन आप याद रखेंगे, ठीक है। डिराइवेशन कैसे होगा आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, पता चल जाएगा। अगला है, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? देखिए नवीकरणीय कहने का मतलब होता है जिसे हम रेगुलर यूज कर सकते हैं, जो कभी भी खत्म ना होगा, ठीक है। तो नाभिकीय ऊर्जा खत्म हो जाएगा, कोयले का ऊर्जा खत्म हो सकता है, प्राकृतिक गैस ये भी खत्म हो सकता है, लेकिन सोलर एनर्जी कभी खत्म नहीं होगी। तो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत क्या हो जाएगा? Solar energy, option number B correct answer हो जाएगा। अगला है, कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहलाता है? देखिए उत्तल लेंस जो होता है इससे जब भी प्रकाश जाएगा तो इसको क्या करेगा? मर्ज करेगा एक जगह, तो मर्ज करेगा यानी अभिसरित करेगा। और अवतल लेंस जो होता है वह क्या करता है? फैला देता है, यानी कि अपसारित करेगा, ठीक है। तो अपसारित कौन करेगा? अवतल लेंस करेगा। ये करेक्ट आंसर हो जाएगा।
सत्रहवां प्रश्न है, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन सा है? तो देखिए लाल, हरा और नीला तीनों को प्रकाश का प्राथमिक रंग कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि अगर आप इस तीनों कलर को मिलाओगे तो आपको कैसा कलर मिल जाएगा? श्वेत कलर मिल जाएगा। ठीक है, तो लाल, हरा, नीला तीनों क्या है? प्राकृतिक प्राथमिक वर्ण है, यानी कि डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन नेत्र का रंगीन भाग है? ठीक है, तो रंगीन भाग क्या हो जाएगा? आइरिस। आइरिस जो है नेत्र का रंगीन भाग होता है। अगला प्रश्न है, एक हॉर्स पावर कितना वाट के बराबर होता है? तो देखिए एक हॉर्स पावर जो होता है, ठीक है, ये 746 वाट के बराबर होता है। कितना? 746 वाट, है ना। तो ऑप्शन ए में ही है 746 वाट, तो ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है विशालक शीशा यानी कि मैग्नीफाइंग ग्लास होता है। देखिए मैग्नीफाइंग ग्लास को हम हैंड लेंस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हैंड लेंस भी बोलते हैं। तो हैंड लेंस जो होता है उसमें कौन से लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस का प्रयोग करा जाता है। हैंड लेंस में कौन से लेंस का? उत्तल लेंस का प्रयोग करा जाता है। इक्कीसवां नंबर प्रश्न कह रहा है कि जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण क्या होता है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पर चालक तार कहा गया। चालक तार जो होता है वह सॉलिड होता है। कैसा होता है? सॉलिड। तो जब सॉलिड होगा तो सॉलिड में जो गतिशील कण होता है वो क्या होता है? इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। ठीक है, और यदि यहीं पर कहा देता लिक्विड, तो लिक्विड में क्या हो जाता है? आयन। यहाँ पर सॉलिड कहा गया तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है एम्पियर घंटा मात्रक है किसका? ठीक है, तो एम्पियर घंटा जो है वह किसका मात्रक है? विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक है। अगला है निम्नलिखित में से कौन मात्रक वाट के बराबर है? तो देखिए वाट जो होता है ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक होता है, सॉरी शक्ति का। ठीक है, शक्ति का मात्रक क्या होता है? वाट होता है। और शक्ति जो होता है यानी कि पावर जो होता है वह क्या होता है? वर्क अपॉन टाइम। तो वर्क का ऐसा यूनिट होता है जूल और टाइम का ऐसा यूनिट होता है सेकेंड, यानी कि जूल प्रति सेकेंड। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? तो विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है। ठीक है, वोल्ट किसका? विभवांतर का, वाट शक्ति का और ओम प्रतिरोध का। ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है? तो याद रखिए ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा होता है? Carbon dioxide. कार्बन डाइऑक्साइड ही वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो शरीर में भोजन जो पचता है वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में भोजन अणुओं का ऑक्सीडेशन से, तो जिसमें जिस भी अभिक्रिया में भोजन ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है उसे क्या कहते हैं? उपचयन अभिक्रिया। यानी भोजन का पचना उपचयन अभिक्रिया का उदाहरण है। अगला है कली चूना जब जल कली चूना पर जब जल डाला जाता है तो अभिक्रिया क्या होती है? देखिए कली चूना पर जब जल डाला जाता है तो उसमें से हीट एनर्जी निकलती है, यानी उष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील तत्व है? तो अभी अधिक अभिक्रियाशील तत्व की अगर हम बात करेंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसमें से? देखिए कॉपर और ये पारा है, ये चांदी है और ये सोना है। इसमें सबसे ज़्यादा अभिक्रियाशील होगा कॉपर, ठीक है, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है चूना जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? देखिए चूना का सूत्र की बात करें तो सी ए होता है कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, और इसको जब जल के साथ रिएक्ट रिएक्ट करवाएंगे तो हमें निकल करके आएगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक।
नेक्स्ट है, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच मान क्या है? तो देखिए नीला कर देगा कौन, जो क्षार होगा, ठीक है, और क्षार का पीएच मान हमेशा क्या होता है, सात से अधिक होता है। तो ऑप्शन ए में भी है सात से अधिक और बी में भी सात से अधिक, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके का ऑप्शन रह सकता है, ऐसा ना हो कि आपने ए देखा और ए में करेक्ट कर दिया, आंसर लगा दिया, तो गलती हो जाएगा। आप अगर ऑप्शन का आंसर करेंगे तो चारों ऑप्शन को अच्छे से पढ़ेंगे, उसके बाद ही आंसर सेटिस्फाइड होने के बाद गोला को भरेंगे, ठीक है। तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? देखिए एल्केन तीन ग्रुप होते हैं, ठीक है, अल्केन, अल्कीन, ठीक है, और एक होता है अल्काइन, ठीक है। यहाँ पर कहा गया है अल्काइन, अल्काइन में होता है सिंगल, अल्कीन में होता है डबल और अल्काइन में क्या होता है, ट्रिपल होता है। याद रखिएगा अल्केन में सिंगल, अल्कीन में डबल और अल्काइन में ट्रिपल होता है। तो यहाँ पर कहा गया अल्काइन में, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है? तो C six H twelve O six होता है। ए नंबर में जो दिया गया है वही सही आंसर है। अगला है, उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण को क्या कहते हैं? तो जब भी सोडियम लवण आएगा तो सोडियम लवण को क्या बोलते हैं, साबुन बोलते हैं, ठीक है। और अगर सल्फोनेट लवण होता तो अपमार्जक हो जाता। सोडियम लवण कहा गया है, ए करेक्ट आंसर होगा। देखिए दोस्तों वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, इसीलिए स्किप नहीं कीजिएगा, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, एक बार नहीं तो दो बार में ज़रूर देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पर कहा गया है क्या, सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, ठीक है। तो कार्बनिक कंपाउंड में आपको तीन चार अभिक्रियाशील मूलक दिए गए होंगे, एक ओ एच, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, एक ओ एच, फिर होता है सी एच ओ, फिर होगा आपका सी ओ और एक होगा सी ओ ओ एच, ठीक है। ओ एच हो गया आपका अल्कोहल, सी एच ओ हो गया एल्डिहाइड, सी ओ हो गया कीटोन और सी डबल ओ एच क्या हो गया, ओइक एसिड, ठीक है। क्या हो जाएगा, ओइक एसिड यानी कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। तो यहाँ पर सी एच ओ कहा गया तो सी एच ओ क्या हो जाएगा, एल्डिहाइड हो जाएगा। आप ये चारों याद रखेंगे, ठीक है। O H alcohol, C H O aldehyde, C O ketone और सी डबल ओ एच क्या हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो यहाँ पर सी एच ओ कहा गया है, ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, एल्डिहाइड। अगला है, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु त्रिज्या पर क्या प्रभाव पड़ता है? अगर आवर्त सारणी में आप बाएं से दाएं जाते हैं तो क्या होगा, त्रिज्या पूछा गया है ना, तो त्रिज्या जो होती है वह घटती है। कैसे घटती है, चलिए बात करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने एक पीरियोडिक टेबल लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर हीलियम हाइड्रोजन है एक, ठीक है, यहाँ पर हीलियम है दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। कहा गया है दाएं बाएं से दाएं जाने पर, यानी कि इधर से इधर जाने पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो आप जानते हैं कि कोई भी जो एटम होता है इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होती है प्रोटॉन की संख्या, ठीक है। तो जैसे और प्रोटॉन पर होता है पॉजिटिव चार्ज और इलेक्ट्रॉन पर होता है नेगेटिव चार्ज। और जानते हैं आप कि प्लस और माइनस जब भी होगा ज़्यादा, तो वो क्या करेगा, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, आकर्षित करेगा, यानी विपरीत आवेश आकर्षित करते हैं। तो जितनी मात्रा में आपका पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा उतनी मात्रा में नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा, तो दोनों का पावर तो बढ़ेगा ही ना बढ़ेगा। दोनों का पावर जब बढ़ेगा तो ये दोनों क्या करेंगे, आपस में एक दूसरे को और ज़्यादा तेज़ी से क्या करेंगे, आकर्षित करेंगे, जिसके कारण परमाणु का आकार छोटा होता जाएगा। और आकार अगर छोटा होता जाएगा तो क्या होगा, उसकी त्रिज्या भी घटती जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर वही बताया कि बाएँ से दाएँ जाने पर क्या होता है, परमाणु त्रिज्या पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो परमाणु त्रिज्या क्या हो जाएगा, घटता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु त्रिज्या जो है वह घटती है। अगला है निम्नांकित तत्वों को उनके अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाएं। अधातु गुण मतलब किसमें अधातु गुण ज़्यादा और किसमें कम होता है, इसके हिसाब से। चलिए पीरियोडिक टेबल फिर से देखते हैं। देखिए क्वेश्चन में आपसे लिथियम, बेरिलियम, कार्बन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन के बारे में कहा गया था। तो आप देख सकते हैं कि जो पीरियोडिक टेबल होता है, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, इसको चार भाग में डिवाइड किया गया है, एक एस और एक पी और ये वाला डी, और नीचे जो होता है वो एफ ब्लॉक होता है। एस ब्लॉक में धातुओं को रखा गया है, पी ब्लॉक में अधातुओं को और डी ब्लॉक में उपधातुओं को रखा गया है। ठीक है, तो इसमें आप क्वेश्चन में क्या क्या दिया गया था, लिथियम, तो आप देख सकते हैं लिथियम यहाँ पर है, यानी कि लिथियम धातु है। ठीक है, फिर बेरिलियम, बेरिलियम भी धातु है। ठीक है, उसके बाद क्या दिया गया था, कार्बन, तो यहाँ पर देख सकते हैं कार्बन है। ठीक है, उसके बाद ऑक्सीजन दिया गया था, फिर फ्लोरीन दिया गया था। इसका मतलब है कि अधातु गुण बढ़ता हुआ कैसे जा रहा है, लिथियम के बाद, लिथियम के बाद बेरिलियम, ठीक है, बेरिलियम के बाद कौन सा, कार्बन, कार्बन के बाद ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बाद फ्लोरीन। ठीक है, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया गया था लिथियम, ऑक्सीजन, क्लोरीन, बेरिलियम और फ्लोरीन, तो आपने देखा कौन कौन सा था, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहले लिथियम, उससे ज़्यादा अधात्विक गुण होगा बेरिलियम में, उससे ज़्यादा होगा कार्बन में, उससे ज़्यादा होगा ऑक्सीजन में और उससे ज़्यादा होगा फ्लोरीन में। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब है सिलिकॉन क्या है, तो याद रखिएगा सिलिकॉन का है या जर्मेनियम का है, ये सारा का सारा क्या है, उपधातु है। सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है निम्नांकित में कौन विद्युत धनात्मक है, तो विद्युत धनात्मकता के लिए आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आना चाहिए। ठीक है, तो विद्युत धनात्मक तत्व कौन सा हो जाएगा, सोडियम, क्योंकि सोडियम जो इलेक्ट्रॉन त्यागता है और इलेक्ट्रॉन त्यागता है, जिसके कारण क्या हो जाता है, उस पर पॉजिटिव चार्ज की संख्या ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, आपने कभी भी देखा होगा तो एन ए प्लस करके देखा होगा। ठीक है, तो ये होता है विद्युत धनात्मक, सोडियम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है, तो टिहरी बांध जो है भागीरथी नदी पर है, कहाँ, उत्तराखंड में। बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे निम्नांकित में किस धातु को किरोसिन में डुबा कर रखा जाता है, ठीक है, तो सोडियम को किरोसिन में डुबा कर रखा जाता है। बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है अपमार्जक से बनाए जाते हैं, तो अपमार्जक से सर्फ एक्सेल, इजी सर्फ और शैम्पू तीनों बनाए जाते हैं। डी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, सौर सेल में किसका उपयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा सौर सेल में सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है, निम्नांकित में किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन के रूप में नहीं किया जाता है? तो एलपीजी का किया जाता है, कोयला का किया जाता है, बायोगैस का किया जाता है। सीएनजी का नहीं किया जाता। सीएनजी का प्रयोग भारी वाहनों में किया जाता है या इंडस्ट्री वगैरह में किया जाता है। ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, two C O plus O two arrow two C O two C U O है। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का संयोग होकर के नया तत्व बन रहा है। तो जिस भी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन संयोग होता है उसे क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीकरण। ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है? तो संतुलित समीकरण है या नहीं है इसकी जांच के लिए हम क्या करते हैं, तीर के बाएं तथा दाएं तरफ परमाणुओं की संख्या को देखते हैं। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर हाइड्रोजन तीर के बाएं तरफ दो है, दाएं तरफ भी दो है, ठीक है। क्लोरीन देखिए, क्लोरीन भी दो है और यहाँ पर क्लोरीन यहाँ पर भी दो है, तो ये तो संतुलित है। आगे चलते हैं, देखिए सीसा पीबी इधर भी एक है, इधर भी एक है, ठीक है। नाइट्रोजन कितना है, दो है, नाइट्रोजन दो है, और यहाँ पर भी कितना है, नाइट्रोजन एक है, ठीक है। ऑक्सीजन कितना है, तीन दूना छः, ऑक्सीजन कितना है, दो दूनी चार, यानी कि ये संतुलित नहीं है। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप इसको संतुलित करके देख लीजिएगा सी और डी वाले को, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला है, उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है, ठीक है। तो उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है। सात से जब अधिक जाएगा तो क्षारीय होगा, ठीक है, और सात से कम जाएगा तो एसिडिक होगा। निम्नलिखित में कौन दुर्बल अम्ल है? तो दुर्बल अम्ल का कहने का मतलब होता है जिसका पीएच वैल्यू सात के नज़दीक हो, लगभग लगभग सात के नज़दीक हो। ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलें तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दुर्बल अम्ल क्या हो जाएगा, C H three C double O H. अगला है क्रायोलाइट अयस्क है किसका? तो देखिए क्रायोलाइट जो है वह एल्यूमिनियम का अयस्क है। याद रखिएगा बॉक्साइट आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा, सौ प्रतिशत संभावना है कि बॉक्साइट किसका अयस्क है पूछा जाएगा एल्यूमिनियम का, क्योंकि यहाँ पर क्रायोलाइट पूछ लिया है। अगला है पोटेशियम का परमाणु संख्या कितना होता है, ठीक है। तो देखिए पोटेशियम का जो परमाणु संख्या वो होता है उन्नीस होता है, ठीक है। पोटेशियम का परमाणु संख्या उन्नीस, क्लोरीन का सत्रह, कैल्शियम का बीस होता है, अठारह किसका होता है कमेंट करके आप हमें बताइएगा। यहाँ पर पोटेशियम का पूछा गया है, उन्नीस करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है इथाइल अल्कोहल का अनुसूत्र क्या होता है? तो इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल हो जाएगा C two H two O H, ठीक है, बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है एल्काइन कौन है? तो एल्काइन में क्या होता है, एल्काइन का क्या हो जाएगा, सी टू एच से किया तो एल्केन का हो जाएगा, C two H four alkene का हो जाएगा, सी एच फोर एल्केन का हो जाएगा, यानी सी टू एच टू ये हो जाएगा एल्काइन का, ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है चीनी का अनुसूत्र क्या होता है? तो चीनी का अनुसूत्र होता है क्या, C twelve H twenty two और O eleven, B correct answer होगा। एसिटिलीन में कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बंधन की संख्या क्या होती है, ठीक है। तो देखिए एसिटिलीन की संरचना सूत्र की बात करें तो क्या होता है, C triple bond C एच, है ना, C triple bond C H. तो यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच कहा गया था, कार्बन कार्बन के बीच कितने हैं, तीन है ना, तो तीन हो जाएगा इसका आंसर, डी आंसर हो जाएगा। श्वसन के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले बीज, तो देखिए श्वसन के लिए क्या जो अध्ययन किया जाता है उसके लिए किस प्रकार के बीज का उपयोग प्रयोग किया जाता है, अंकुरित बीज का, बी करेक्ट आंसर होगा। अगला है मानव वृक्क किस प्रणाली का एक हिस्सा है, तो किडनी जो है वो उत्सर्जन का एक हिस्सा है, एक्सक्रीशन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है पौधे में जाइलम निम्नलिखित में से किसके परिवहन के लिए जिम्मेदार है, तो जाइलम जो है वो पानी के परिवहन के लिए जिम्मेदार है। तो एग्जाम में हो सकता है आपसे फ्लोएम के बारे में पूछ ले, ठीक है, तो याद रखिएगा फ्लोएम जो है वो भोजन के परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है, इसमें जाइलम कहा गया है, ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है श्वसन के दौरान कौन सी गैस निकलती है, तो श्वसन मनुष्य में जब श्वसन होगा तो कौन सा गैस निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। फलों के पकने को निम्न में से किससे नियंत्रित किया जाता है, तो देखिए फलों को पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, पौधे में एथिलीन का प्रयोग किया जाता है, और एथिलीन एकमात्र ऐसा हार्मोन है जो कि गैसीय अवस्था में पाया जाता है। अगला प्रश्न है न्यूरॉन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है, ठीक है, तो जानकारी हासिल करने वाला जो हिस्सा होता है वो होता है डेंड्राइट्स, यह जानकारी को हासिल करता है और मस्तिष्क तक सेंड करता है न्यूरॉन। अगला है निम्नलिखित में किसे आपातकाल हार्मोन कहा जाता है, तो एड्रीनलिन हार्मोन जो होता है वह एड्रीनलिन ग्रंथि से स्रावित होता है, इसीलिए एड्रीनलिन को क्या कहा जाता है, आपातकाल हार्मोन, और यह आपातकालीन स्थिति में ही स्रावित होता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है। अनैच्छिक मतलब ऐच्छिक क्रिया है, तो चबाना एक प्रकार की ऐच्छिक क्रिया है, ठीक है, चबाना ऐच्छिक क्रिया है। अनैच्छिक क्रिया उल्टी है, दिल का धड़कन है, अत्यधिक लार का आना है, ये सारा अनैच्छिक क्रिया है, लेकिन कहा गया नहीं है, मतलब ऐच्छिक क्रिया के बारे में पूछ रहा था तो चबाना हो जाएगा आंसर। आगे है मानव में गर्भ अवधि काल कितना होता है, तो आप लोग जनरली जानते हैं नौ महीना है ना, तो नौ महीना को तीस दिन से गुना कर दीजिए, नौ तिया सत्ताईस, यानी कि दो सौ सत्तर दिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है गंगा एक्शन एक्शन प्लान कब शुरू हुआ, तो गंगा एक्स, एक्शन प्लान जो है वो बेसिकली तो उन्नीस सौ छियासी में हुआ था, ठीक है, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलें तो उन्नीस सौ पचासी इसके नियर है, इसीलिए बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है मुकुलन द्वारा लैंगिक जनन निम्नलिखित में से किसमें होता है, तो मुकुलन द्वारा किसमें होता है, यीस्ट में होता है। एक और आप याद रखिएगा हाइड्रा, इसमें भी होता है मुकुलन के द्वारा प्रजनन, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है। श्वसन तंत्र से संबंधित कहने का मतलब इसमें से कोई ऐसी बीमारी होगी जो फेफड़ा को प्रभावित करता होगा, ठीक है, तो कौन कौन सी बीमारी है, टीबी में भी फेफड़ा प्रभावित होता है और निमोनिया में भी फेफड़ा प्रभावित होता है। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी और सी दोनों। अगला है मनुष्य और अन्य मांसाहारी जीव निम्नांकित निम्नलिखित में किसका पाचन नहीं कर पाते हैं, तो देखिए मनुष्य और अन्य जो मांसाहारी जीव होते हैं वह सेलुलोज का पाचन नहीं कर पाते हैं, सी बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए ब्रेन हेमरेज का मुख्य कारण क्या है, तो ब्रेन हेमरेज जो होता है अधिक रक्तचाप की वजह से भी हो सकता है, ठीक है, तो अधिक रक्तचाप हाइपो हाइपरटेंशन के वजह से होता है।
सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी अधिक मतलब नॉर्मल से ज़्यादा ब्लड प्रेशर होता है तो हाइपरटेंशन और कम होगा तो हाइपोटेंशन। ठीक है, इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है निम्न में से परजीवी पादप का उदाहरण कौन है? तो कसकुटा जो है वह परजीवी पौधा पर, परजीवी पौधा है। ठीक है, कसकुटा भी करेक्ट आंसर। आगे हृदय से रक्त को संपूर्ण शरीर में कौन पंप करता है? तो देखिए हृदय से जो रक्त है उसको संपूर्ण शरीर में कौन करता है? तो संपूर्ण शरीर में जो पंप करता है वह करता है निलय। ठीक है, कौन करता है? निलय के द्वारा किया जाता है। हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि पाई जाती है, तो मैंने फिर तुरंत बताया ऊपर में। ठीक है, हाइड्रा और यीस्ट दोनों में कौन सी मुकुलन पाई जाती है। आगे है जनन संचारित रोग है, सिफिलिस भी है, एड्स भी है, गोनेरिया भी है। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सिफिलिस, गोनेरिया और एड्स। याद रखिएगा एड्स जो है यह एच आई वी वायरस के कारण होता है। ठीक है, और आप दोनों का पूरा नाम याद रखिएगा, acquired immuno deficiency syndrome AIDS का और human immuno deficiency virus H I V का पूरा नाम आपसे एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे। अगला है पुष्प का सबसे बाहरी भाग क्या कहलाता है? तो पुष्प का जो सबसे बाहरी भाग होता है उसे कहते हैं बाह्य दलपुंज। क्या बोलते हैं? बाह्य दलपुंज। ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है ब्लड समूह ए में कौन सा एंटीबॉडी होता है? ठीक है, तो देखिए ब्लड में दो प्रकार के कंपोनेंट होते हैं, एक तो होता है एंटीबॉडी और एक होता है एंटीजन। क्या होता है? एंटीजन। तो देखिए एंटीजन जो होता है, जैसे मान लीजिए कि ब्लड ग्रुप ए है तो ए में जो एंटीजन होगा सेम होगा, बी में एंटीजन बी होगा, सी में आ, सी तो होता नहीं है, ए में ए, बी में बी और ए बी में दोनों प्रकार के एंटीजन होंगे, लेकिन एंटीबॉडी जो होता है ठीक विपरीत हो जाएगा। ठीक है, तो यानी ए में कौन सा एंटीबॉडी होगा, बी एंटीबॉडी हो जाएगा, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न है रक्त में ग्लूकोज की मात्रा निम्नांकित में से कौन नहीं नियंत्रित करता है? ठीक है, तो देखिए रक्त में ग्लूकोज के जो लेवल है वह इंसुलिन, ग्लूकागन और गैस्ट्रिन, ये तीनों के द्वारा क्या किया जाता है, नियंत्रित किया जाता है। ठीक है, लेकिन आपका जो ऑप्शन नंबर डी है सोमैटोस्टेटिन, तो इसके द्वारा शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित नहीं किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का correct answer option number D हो जाएगा, सोमैटोस्टेटिन। लेकिन आप याद रखेंगे एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है, इंसुलिन भी करता है, ग्लूकागन भी करता है और गैस्ट्रिन भी करता है। पादप में वृद्धि हार्मोन है, ठीक है, इसका ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या दिया गया है। पादप में वृद्धि हार्मोन कौन कौन से हैं, तो आपका इसमें ऑप्शन के हिसाब से अगर देखा जाए तो जिब्रेलिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जिब्रेलिन ही एकमात्र ऐसा है ऑप्शन में जो कि पादप हार्मोन दिया गया है। एड्रेनालिन, थायरोक्सिन और इंसुलिन ये तीनों मनुष्य यानी कि मानव में स्रावित होता है, जंतु में स्रावित होता है। जिब्रेलिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे है हार्मोन स्रावित होता है किससे होता है, अंतःस्रावी ग्रंथि से। मैंने इस पर एक सेपरेट वीडियो बना रखा है अंतःस्रावी ग्रंथि और बाह्यस्रावी ग्रंथि के बारे में, आप उसको देख सकते हैं। अगला है मनुष्य के मुख गुहा में कितनी जोड़ी लार ग्रंथि पाई जाती है? तीन जोड़ी पाई जाती है, सबलिंगुअल, सबमेंडिबुलर और पैरोटिड। कौन कौन सा? सबलिंगुअल, पैरोटिड और सबमेंडिबुलर, तीन प्रकार की लार ग्रंथि पाई जाती है, तीन जोड़ी लार ग्रंथि। सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है एंड्रोजन क्या है, तो एंड्रो एंड्रोजन जो है वो फीमेल हार्मोन है, ठीक है। इसके साथ साथ एक और याद रखिएगा एस्ट्रोजन, यह भी फीमेल हार्मोन है। एंड्रोजन और एस्ट्रोजन दोनों क्या है, फीमेल हार्मोन है, यानी मादा हार्मोन है। मेल हार्मोन की बात करेगा तो याद रखेगा टेस्टोस्टेरोन। तो हो सकता है आपके एग्जामिनेशन में मेल हार्मोन के बारे में पूछ ले, टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर पूछा गया है एंड्रोजन, तो फीमेल हार्मोन हो जाएगा, अभी इसका करेक्ट आंसर होगा। मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना था? तो देखिए जेनेटिक्स के बारे में स्टडी करने के लिए, ठीक है, मेंडल ने मटर के पौधे का प्रयोग किया था, ठीक है, ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसीलिए मेंडल को जेनेटिक्स का जनक भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये रहे आपके टोटल 80 प्रश्न का डिस्कशन। इसमें जितने भी प्रश्न मैंने बताए सभी प्रश्न एक करोड़ सौ प्रतिशत सही है इसका आंसर, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद कर लें, हो सकता है कि इसमें से भी आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस देखने को मिल सकता है, ठीक है। और इसमें जिस भी टॉपिक को टच किया गया है आप उस टॉपिक को स्ट्रॉन्ग कर लीजिएगा, क्योंकि जिस जिस टॉपिक को इसमें टच किया गया है इसका मतलब है कि बोर्ड के एग्जामिनेशन में इसी टॉपिक से क्वेश्चन, इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। अब इसको डाउनलोड कैसे करेंगे चलिए मैं बताता हूँ आपको। इसके लिए आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, आपका जो सर्च है इंजन है उस पर जाइएगा आप, चाहे आप जो भी सर्च इंजन यूज़ करते होंगे, मैं क्रोम यूज़ करता हूँ तो मैं आपको बता रहा हूँ क्रोम के ऊपर, ठीक है। सबसे पहले तो डाटा ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। डाटा ऑन कर लेने के बाद आप क्रोम पर जाएंगे, ठीक है, और क्रोम पर सर्च करेंगे कुछ भी। आप सरकारी रिजल्ट पर भी देख सकते हैं, मैं रिजल्ट भारत पर रेगुलर विजिट करता हूँ तो आप रिजल्ट भारत सर्च करेंगे, ठीक है। रिजल्ट भारत सर्च करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लेगा और इस तरीके का पेज आएगा, ठीक है। आपको कहाँ जाना है, एडमिट वाले इसमें सबसे ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा क्लास टेंथ का। इसे आप टैप करेंगे, टैप करने के बाद आपके सामने यहाँ पर खुल के आ जाएगा इंटरमीडिएट का भी। देखिए यहाँ पर इंटरमीडिएट का और क्लास टेंथ का दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर में ही आपका है टेंथ क्लास का, है ना, B S E B tenth annual exam. तो इसमें आपके सभी सब्जेक्ट का है। आप सिर्फ क्लिक here पर क्लिक करेंगे वो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने सारे फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। अगर आपको सभी विषयों पर चाहिए इसका आंसर तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम सभी विषयों पर इसका आंसर आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।